हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल COMPETITIVE WORLD में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम अगेन एक एनालिसिस रिव्यू देखने वाले हैं एक Store supretendent के एग्ज़ाम का। इस वीडियो में ख़ास ये है कि ये जो पेपर था ये आपका येलहंका बेंगलोर के अंदर था, जिनमें एक बंदों ने एक बंदे ने हमें शेयर किया है, काफ़ी थे। तो ये जो पेपर था ये बहुत ही अनएक्सपेक्टेड था, मतलब जिस बेसिस पे प्रिपरेशन करके स्टूडेंट्स गए थे इस पेपर के लिए, पेपर वैसा बिल्कुल भी नहीं आया। तो ये जानने के लिए कि पेपर किस तरह का आया, कैसा आया, आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, तो वीडियो के एंड तक बने रहें। साथ ही में बीच में वीडियो को ना छोड़ें। अगर आपका आने वाला पेपर है इस पोस्ट के लिए तो, तो आप वीडियो को पूरी देखें, क्योंकि जिन्होंने भी एग्ज़ाम दिया है वो काफ़ी, मतलब क्या कह सकते हैं कि सैड थे पेपर देने के आने के बाद। जिस तरह से वो तैयारी करके गए थे और जिस तरह का पेपर आया तो उससे वो खुश नहीं थे। तो आगे मैं उनका चैट भी दिखाने जा रहा हूँ आपको, जिससे कि आपको पता चले किस तरह का पेपर आया था। ठीक है, तो let's start. This is the, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही में बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ओके, एंड जिनका भी पेपर है वो हमारे एयरफोर्स ग्रुप सी का जो प्लेलिस्ट बना के रखा है वो वहाँ पे जाके देख सकते हो। काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियोस आपको वहाँ मिल जाएंगी। कुछ रिव्यूज़ वीडियो हैं, कुछ एम सी क्यूज़ की पीडीएफ वीडियो हैं और कुछ आपको कॉन्सेप्ट बेसिस की भी तीन चार से पाँच वीडियो है, जो कि अगर जहाँ भी जिस क्वेश्चन जिस एग्ज़ाम में भी store related trade related question आ रहे हैं वो उन चार टॉपिक से ही मोस्टली पूछे जा रहे हैं, तो आपको काफ़ी हद तक हेल्प हो सकती है। साथ ही अगर आपको E-Book चाहिए ट्रेड के क्वेश्चंस के कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन बेसिस, अगर आपको E-Book चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, आप वहां से मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो और वहां से आप फिर E-Book ले सकते हो। काफ़ी लोगों ने अभी तक ले लिया है और रिव्यू भी अच्छे हैं कि उससे क्वेश्चन आ रहे हैं एग्ज़ाम में। ठीक है, तो अगर आपको चाहिए, अगर आप वीडियो पे फर्स्ट टाइम आए हो, आपको नहीं पता है, तो आप वहाँ से मुझसे कांटेक्ट करके वो E-Book ले सकते हो। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में भी मैं एक बनाने वाला हूँ। काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि सिलेबस क्या है ट्रेड के क्वेश्चन का, तो ऐसा कोई डिफाइन सिलेबस तो नहीं है ट्रेड में। ट्रेड कोई पढ़ाने वाला टॉपिक नहीं है जैसे कोई स्कूल और कॉलेज में पढ़ाई हो रहा हो, बट एक डिफिनिट जगह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो उस जो भी मेरे पास जो मटेरियल अवेलेबल है मैं उसका सिलेबस वाइज टॉपिक वाइज आपको एक वीडियो बना के देख लूँगा। जिन्हें भी चाहिए होगा वो वहाँ से देख के अगर उनको लगे सही तो फिर वो मुझसे कांटेक्ट करके वो उसको ले सकते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो हमारा उस पर होगा। आज इस वीडियो में हम देख लेते हैं Store supretendent के लिए जिन्होंने पेपर दिया था उनका पेपर कैसा रहा। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं।
तो ये थे, इनका ही पेपर था येलहंका बेंगलोर के अंदर, जिनका नाम आप देख सकते हो, मैंने यूँ ही सेव करके रखा है, कैंडिडेट येलहंका, ठीक है। तो इनका पेपर था। तो सबसे पहले हम एडमिट कार्ड अगर देखें इनका, तो एडमिट कार्ड अगर आप देखोगे तो एन अजय भारत इनका नाम है। एंड आप फिर यहाँ ध्यान दो, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को इनका पेपर था, थर्टी फर्स्ट अक्टूबर पेपर था, सेकेंड शिफ्ट में इनका पेपर था, नाइन आवर्स रिपोर्टिंग टाइम थे, ठीक है। थर्टी और सेंटर आप देख सकते हो यहाँ पे SUPRETENDENT STORE के लिए था, A F S Yelahanka superintendent store, and this is the address, ठीक है। तो इनका पेपर था, आपने ये देख लिया। अब बात करते हैं कि इन्होंने क्या बताया, क्या किया। तो आप यहाँ से देख सकते हो, इन्होंने इन्होंने पहले मुझसे वो मटेरियल भी परचेज़ की है, तो इसके ऊपर भी बात की हुई है हमारी। बट कल जो पेपर एग्ज़ाम का हुआ, उन्होंने ये एग्ज़ाम देने के बाद जब ये सेंटर से निकले तो उन्होंने किया message, hi today I had store superintendent exam in Bangalore, जो कि येलहंका सेंटर है वो आपको बैंगलोर में पड़ता है। सो, इन्होंने कहा कि hundred marks reasoning, English, aptitude and general knowledge, ठीक है। सौ मार्क्स का जो पेपर था उनमें बस इन चार पार्ट से क्वेश्चंस आए थे, ट्रेड के एक भी क्वेश्चन नहीं थे, ऐसा इन्होंने बताया, ठीक है। और twenty marks each, no trade question came bro. इन्होंने कहा ट्रेड का एक भी क्वेश्चन SUPRETENDENT STORE के पेपर में नहीं पूछा गया, ठीक है। अभी तक हमने चार पांच वीडियोस देखे, चार बहुत सारे बच्चों के रिव्यू देखें, पढ़ें, उन्हों उन्होंने उनके एग्ज़ाम में अभी तक as per syllabus fifty questions trade से पूछे जा रहे हैं, चाहे वो store keeper के हो या STORE SUPRETENDENT के हो। बट इन्होंने जो पेपर दिया बैंगलोर के अंदर STORE SUPRETENDENT के लिए, तो इनके क्वेश्चन पेपर में एक भी क्वेश्चन ट्रेड से नहीं पूछे गए, ठीक है। जैसा कि मैंने कहा नॉट अ सिंगल क्वेश्चन, उन्होंने कहा no bro not even a single question came, एक भी क्वेश्चन नहीं आया। सो मैंने कहा भी इट्स अनबिलीवेबल, क्योंकि ट्रेड का जो सिलेबस दिया गया है उसमें कहा गया है इन सब पोस्ट के लिए कि फिफ्टी क्वेश्चंस इससे आएंगे और उसी बेसिस पे स्टूडेंट्स प्रिपेयर होके जाते हैं, बट वो क्वेश्चन वहाँ से नहीं आए, ठीक है। अगेन इन्होंने बताया now just now I came out of the centre. इन्होंने बताया कि अभी अभी मैं सेंटर से बाहर आया हूँ, जो कि उस टाइम टाइम हो रहा था आपका नौ बज के बत्तीस, बारह बज के बत्तीस मिनट। रिपोर्टिंग टाइम इनका नाइन आवर्स पे था, तो आई थिंक इनका पेपर में भी दस और साढ़े दस के बजे आसपास शुरू हो गया होगा, ठीक है। तो फिर मैंने इनसे कहा कि ट्वेंटी मार्क्स ईच इन्होंने ऊपर कहा, तो मैंने कहा कि then paper is out eighty. तो फिर उन्होंने बताया कि सॉरी ट्वेंटी फाइव ईच। उन्होंने कहा कि ट्वेंटी नहीं ट्वेंटी फाइव ईच क्वेश्चन, जैसा कि हमारे रेगुलर बेसिस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ट्वेंटी फाइव जी के, and reasoning, English and maths. तो इससे आपको हंड्रेड क्वेश्चन हो जाते हैं। Last month I gave exam in Avadi station bro, there was fifty trade question, but here in Bangalore not even a single question. तो यही है, इन्होंने खुद भी कहा कि मैंने लास्ट मंथ ही अवादी स्टेशन के अंदर पेपर दिया था, वहाँ फिफ्टी ट्रेड क्वेश्चन आए थे, बट यहाँ एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं पूछे गए ट्रेड से। फिर मैंने पूछा एग्ज़ाम कितने देर का था, उन्होंने कहा एक आवर। ऑलमोस्ट सभी सेंटर पे जो पेपर हो रहा है वो आपको टू आवर्स के पेपर हो रहे हैं, ठीक है। ऑलमोस्ट जो सभी सेंटर पे पेपर हो रहे हैं उनके एडमिट कार्ड में भी पीछे मेंशन है एग्ज़ाम टाइम। एग्ज़ाम टाइम अगर आप देखोगे एडमिट कार्ड के पीछे तो वहाँ थ्री आवर्स मेंशन है, जिसमें से थ्री आवर्स पूरे एग्ज़ाम के लिए नहीं है, वो एक आवर चेकिंग्स और सेंटर पे आने जाने का टाइम है। टू आवर्स जो है वो आपका पेपर टाइम है, बट इन्होंने कहा कि एक घंटे का ही पेपर था। एक घंटे में आपको सौ क्वेश्चन सॉल्व करने थे, जिसमें पच्चीस क्वेश्चन रीजनिंग, जीके, इंग्लिश और मैथमेटिक्स के थे। ट्रेड से एक भी क्वेश्चन नहीं आए थे, ठीक है। फिर तो जैसा कि मैंने कहा ये तो बहुत कम था। यस ब्रो, उस, उन्होंने कहा कि एग्ज़ाम वाज टफ, मतलब एग्ज़ाम हार्ड था। फिर मैंने पूछा उनसे एनी मेमोरेबल क्वेश्चन, ताकि मैं आप लोग के साथ शेयर कर सकूं अगर कोई क्वेश्चन हो तो। तो इन्होंने कहा general knowledge questions were so tough. General question, ऐसे भी जनरल की जो पेपर आती हैं जनरल अवेयरनेस कैसे, तो जहाँ ट्रेड के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ दस क्वेश्चन पंद्रह क्वेश्चन होते हैं जीके के, वो भी कुछ Store supretendent के लिए तो टफ होते ही हैं, बट यहाँ जो पच्चीस क्वेश्चन थे तो इनको काफ़ी ज़्यादा टफ होगा। फिर मैंने कहा कुछ क्वेश्चन याद हैं क्या, क्या आए थे इन एनी सब्जेक्ट, तो उन्होंने कहा कि I will go home and send bro time and distance. फिर उन्होंने बताया शाम को कि किस तरह के क्वेश्चंस आए थे। तो इन्होंने कहा time and distance based exam, fraction, find the missing number, और इन इंग्लिश आया था out, out one out, forming correct sentences, antonym and synonym. तो इस तरह के क्वेश्चन आपको सारे में इन्होंने बताया। एग्जैक्ट क्वेश्चन इन्होंने एक भी शेयर नहीं कर सके, तो इस तरह के क्वेश्चन आए थे, ठीक है। एक और कैंडिडेट हैं जिनका पेपर मैं आपको अभी दिखाता हूँ, उन्होंने भी बताया, मैसेज किया है कि उनका भी सेम सेंटर था क्वेश्चन येलहंका बेंगलोर में ही, तो उन्होंने भी मैसेज किया है। तो जैसा कि आप देख सकते हो, फिर इन्होंने भी एक और बंदे ने मैसेज किया, hi bro, I attended superintendent exam yesterday, in whole paper there is no single question related to trade. इन्होंने इन्होंने भी सेम बातें कही कि एक भी क्वेश्चन ट्रेड रिलेटेड नहीं था। I prepared well but I felt bad, no even single question asked by them. मतलब इनका कहना आप साफ समझ सकते हो इस लाइन से कि इन्होंने बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर किया था। इन्होंने भी मुझसे मटेरियल ली थी, इन्होंने काफ़ी अच्छे से प्रिपेयर प्रिपेयर किया और इन्हें बहुत बुरा लग रहा है कि एक भी क्वेश्चन ट्रेड से नहीं पूछे गए, ठीक है। फिर मैंने पूछा सेंटर, तो इन्होंने वही बताया येलहंका बैंगलोर। तो इस सेंटर के अंदर जिन्होंने भी पेपर दिया है उनको Store supretendent के एग्ज़ाम के अंदर एक भी क्वेश्चन ट्रेड से नहीं पूछे गए हैं, ठीक है। मैंने बताया, मैंने पूछा और कुछ बता सकते हो प्रोसेस या एग्ज़ाम ध्यान हो तो, उन्होंने कहा ओके I will later. मैंने पूछा in how much time, maybe in evening bro I because I am in office now. तो ये ऑफिस में है। सो, इन्होंने भी पेपर दिया और इनका भी वही कहना है कि एक भी क्वेश्चन हमारे ट्रेड से नहीं पूछे गए, ठीक है। तो अब जो बात आती है, तो बात आती है कि अब क्वेश्चन किस आधार पे किस बेसिस पे पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो जैसा कि जिन्होंने भी मुझसे पहले बात किया है, मेरे कांटेक्ट में आए हैं, तो मैंने उन्हें भी पहले बताया है। उन्होंने सिलेबस पूछा, मैंने सिलेबस बताया, क्योंकि एक डिफाइंड सिलेबस है एयरफोर्स की तरफ से Civilian के पेपर ग्रुप C के लिए एक सिलेबस दिया गया है जिसमें मेंशन है कि 50 question trade related means post post related question पूछे जाएंगे एंड अदर 50 में आपको टेन रीजनिंग, सॉरी टेन आपको रहेंगे जीके से, 15 आपको होंगे जीके, 15 होंगी रीजनिंग एंड 10 होगा कंप्यूटर और मैथ्स और 10 होंगे आपके इंग्लिश, ठीक है। तो इस, इस तरह से इस पैटर्न पे आपके 100 नंबर के पेपर पूछे जाएंगे। बट फाइनली मैंने साथ ही साथ में एक बात और कही है कि ये जो पेपर है आपका airforce group C civilian exam, ये सब कुछ फाइनली डिपेंड करता है सेंटर के ऊपर, ठीक है। सिलेबस तो एक इन्होंने दे दिया कि इस तरह से आपको पढ़ाई करनी है, बट फाइनली जो एग्ज़ाम का पैटर्न एंड क्वेश्चन पेपर का पैटर्न, क्वेश्चंस सब कुछ डिपेंड करते हैं आपके उस एयरफोर्स स्टेशन के सेंटर के ऊपर कि उनके मन पे है कि वो किस तरह के क्वेश्चन थे। जैसा कि कुछ दिनों पहले एक सेंटर पे mts में मात्र 25 क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। ओवरऑल मतलब टोटल क्वेश्चन वहाँ पे 25 थे, तो आप सोच सकते हो कि किस किस पार्ट में कितने क्वेश्चन रहे होंगे, ठीक है। फिर कुछ जगह पे कहीं पे 80 क्वेश्चंस आए, कहीं पे 90 क्वेश्चन आए, कहीं पे 70 क्वेश्चन आए। तो ये सब फाइनली डिपेंड करता है कि आप कौन से सेंटर पे पेपर देने जा रहे हो, उस सेंटर पे डिपेंड करता है कि उन्होंने किस तरह के क्वेश्चन आपने देने हैं, ठीक है। तो सिलेबस अगर आप पूछोगे तो सिलेबस यही है, 50 क्वेश्चन ट्रेड के आने हैं, बट वो ट्रेड पे मतलब उस सेंटर पे डिपेंड करता है। मे बी वो आपको चेक करना चाहें कि आप तो बस ये पढ़ के आओगे कि ट्रेड के ट्रेड के ज़्यादा क्वेश्चंस ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास नॉलेज होती नहीं है, तो आप ट्रेड के पढ़ के चले गए, वहाँ पेपर गए दे दिए, सिलेक्शन हो गया। ऐसा नहीं, उन्होंने ऐसा किया कि आप जो पढ़ के आए उसका उल्टा पूछ दिए। अब जो फाइट करता है, अब जो सिलेक्शन होता है वो रियल है। तो ऐसा ऐसा बहुत सारे सेंटर पे ऐसा हो रहा है। तो एक तरह से तो आप इस तरह से प्रिपेयर करके जाओ, ऐसा नहीं कि ट्रेड का पढ़ना आप छोड़ दो, क्योंकि जो उन्होंने सिलेबस दिया है ऑलमोस्ट 90% सेंटर पे 50 क्वेश्चन ट्रेड से पूछे जाते हैं, ठीक है। बच गए 10% तो वो उनके पे डिपेंड करता है कि भाई वो किस तरह से एग्ज़ाम लेंगे, किस तरह का क्वेश्चंस देंगे, ठीक है। तो ये थी रिव्यू। आगे भी कुछ दिनों में सेंटर्स, अलग-अलग सेंटर्स पे अलग-अलग एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उसमें भी अगर जिस तरह के क्वेश्चन आते हैं वो मैं आपको अपडेटेड, अपडेट करता रहूँगा। तो ये थे आपके एयरफोर्स स्टेशन येलहंका बेंगलोर का, जहाँ एक भी ट्रेड के क्वेश्चन नहीं पूछे गए पेपर में, ठीक है। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।